नमस्कार दोस्तों बहुत-बहुत सागत है आपका business to explore चैनल में दोस्तों आज मैं आया हूँ समीम एहमत जी के पास जो यहाँ पर हमें लकड़ी के बारे में जानकर देना चाहते हैं दोस्तों आपके बहुत सारी queries थी काफी सारे लोगों ने comments किया था कि आकर सागवान की खे करकेट है और यहां पर पुरी के शीया से लगड़ी के खरीदार राते हैं यहां पर आते तो हमीम इहमत जी तो किस सर आज आप हमारे किसान बाईन को बताएं कि किस प्रकारी खेती करें तàकि कि लख्ड़िक बॉह अच्छी होती है और किस अची लख्ड़िक यहां मिलती है प्रिक्री की बात है एक इस और इसागवान के मिलते हैं यह दो उसमें काम करती है एक परनीचर लाइन में और एक जो है इमार्ति लगणी जोड़ी पल्लें अब निस्ते प्रहुंड तो अच्छी खेती अच्छे दाम के लिए सागवान ज्यादा अच्छा है और जहां तक खेती की बात है किसान भाजियों को मैं बताना चाहूंगा और कि उंके जो चक होते हैं उसके चारों तरफ जो आशिया को बोलते हैं यह पाउन्डी कहके इस थी उसमें लगां पूझा और उसमें मिन छी होगा सकते हैं लगा सकते हैं सॉथ्ट वह उसके हैं तो वल्य ton किसानों को यह अच्छी दाम मिल सकते हैं तो किस प्रकार की लगड़ी बिखने के लिए तैयार होती है काभी सारे किसान वायों की और वह लगवब 20 साल में चार फुट की गोलाई यहीं पचास इंची गोलाई के आसपास पहुंच जाती है शीशम है शीशम थोड़ी कम गुरोध होती है लेकिन उसके रेट भी अच्छे होते हैं 15 साल में वह भी जए तीन फुट के लपेट में आ जाती है नीम भी ऐसे लग सब्सक्राइब हो जाता है वह सबसे तेज पसल है अभी आप सागवान की दो एक पसल लेंगे और सफेदा जिसको युकलिप्टिस बोला जाता है उसकी कवाज कम दो तीन पसल उस टाइम तर ले लेंगे चुकि यह दो तो लेहीं लेंट है दो बार दो यहीं डबल हो जाए जो इसे फाइदा किसान को यह होगा के शागवान का यह जिश्यम का तो पनरहे एक साल में उसको बनिभी दोना एक अग्दम यूकलिप्टिस का जो है हाइब्रेट जो आप चल लेंगे उसको साथ साल में एक बार उसको मिल जाएगा बीच में तुर उसको लगा दें और य काव में देखा जाता है किसान बाइव में डोल का काटने का जगड़ा लगा दीजिए कोई जगड़ा ही नहीं रहता है बिल्कुल सही बात है आपके खेतों की बाउंडरे के साथ साथ आपको 15 साल में 20 साल में बहुत अच्छी अर्निक्स बीस से दोस्तों हो जाती है तो यहा साथ वान अगर कीला होगा कुछ लोग जो है वो उसको काट करके सुखा लेते हैं इसको पानी की महासरा जादा हो जादा हो जादा होता है कि लेका हाजी उसका 15 साल में जो पेड़ होगा लगा उसको 2025 रुपे कुंटल हो जाएगा कम से कम मैं मान के चलूँगी पचास कु चाहिए उसकी लाइप लाइए उसकी देखबाल करता है और यह है कि दोस्तों कर 40 विए आपके पास सागवान की लगड़ी होती है तो कम से कम आपका चाहिए हजार रूपे के लिए सागवान की सागवान की लगड़ी है उनका यूसर नहीं नहीं होती है अच्छी कौलिटी का है अच्छी गणाइब आप गया जी अच्छी तो तो उसके लोगो जबता है को ईक्वारी की अच्छी होती है, अच्छेशन है आपका शेशन इलेट वारेटी है हाज जोग खो दूरी इसके पास है तोशर इसमें आप बताई कि किसान भाई जो अपना लकड़ी बेचना चाहते हैं वह आप से किस तरी कि संफ़र सकते हैं और कैसे आप उनकी हीट करते हैं इसको रखना करते हैं और सूथी यहां यहां की वुड कार्विंग की सれक्टी से किया है कि यह टेडी मेडी होती है जी वो मॉस्टली काम आजाती हैं इसको बड़े पीस का और है किसी इसफोट का काम है इसी का बड़े पीस की कि बात है तो बहुन है तुसीं लगडी के आप बसन कर्ते हैं कर देड़ी मेडी के कम हो जा तो और तुमसी बात यह है काम आती है कि आपके फरनीचर लाइन में और इमार्दी लगड़ी है विंदो के फिवाड पिवाड बनाते हैं जोड़ी पल्ले अधिए शीशम के भी और विसमें जो सीधी बढ़िया लगड़ी होती है अच्छी तरफ सपहद के लावा जाला हो पकी लगड़ी कहलाती है तो इमारत में पहले पहले हैं कि तो सर ने हमें बताये कि किस तरीके से पेड़ों की खेटी करके पेड़ लगा कि आप अपनी चारतिवारी पे बहुत अच्छा मुनाफाइब कमा सकते हैं दोस्तों में सर का नंबर आपको description में दे दूँगा और thumbnail में भी लगाओगा आप इनसे directly contact कर सकते हैं कि कैसे माल इनको कब लेके आना है और कब देचना है ये आपको पूरी जानकारी उसके उपर भी दे रहेंगे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर हमसे जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद इतनी अच्छे जानकरिया आपने हमारे चैनल की वीवर्स को दी दोस्तों अगर अभी तरग चैनला सब्सक्राइब के लिके तो सब्सक्राइब कर लिजिये और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद ऐसे ही वीडियो में लेके आता हूँ इस चैनल पर दोस्तो और ऐसे ही आपको नहीं नहीं जान करें इसमें देता हूँ थैंक्यू दोस्तो बहुत बहुत थैंक्यू आपका